मैं यहाँ पर शायद नवेंबर से हूँ और एक्चुली मैं यहाँ पर आई हूँ तो अपनी एजन्ट की तरफ से आई हूँ यहाँ बहुत स्नो गिरती है मुझे बहुत खुशी होती है क्योंकि कभी नहीं देखा था पहली दाफह मैं इंडिया से बहुरा आया हूँ तो मुझे बहुत खुशी होती है यहाँ पर रषिय नहीं पर little cooked चया हुश scratch मुझे बहुत खुशी होती है इक साथ मिल कर बहुत अच्छे तरीके से हम खाना पी पकाते और जब युनिवोस्टी के बात आती है तो यहाँ किसे कनवे करने के लिए वो बहुत मेहनत भी करते हैं और यह बात मुझे बहुत अच्छी लगती है माना कि यहां पर बहुत डिफरेंसेस हैं इंडिया के तरह नहीं है लेकिन फिर भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहां पर पढ़ने के लिए और और यहां पर administrative जो officers हैं या जो भी हैं यहां पर office में काम करते हैं वो भी बहुत अच्छी तरीके से interact करते हैं पोस्ट वितका के बारे में हो या वीजा के बारे में हो बहुत corporate कर रहे हैं हमारे साथ और एक और अच्छी बात है यहां की यहां पर physical training भी होती है education के साथ तो वो भी अच्छी बात है और मैं क्या बोलूँ मुझे अच्छा लग रहा है यहां जो पढ़ाया जा रहा है वो आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा है आप उससे knowledge ले रहे हैं मुझे यहां अभी तक तो मुझे histology और anatomy में पढ़ रहे हूं medical subjects तो anatomy में यहां पर बहुत जैसे चीज़े हैं जिसको मैं देखके पढ़ सती हूं practical way में जो की दूसरे जगा नहीं मिलती और मैं post-mortem के लिए भी गई थी देखने के लिए कि कैसा होता है हमारे सहर उन्हें लेके गयते हैं और में खुदी की इंट्रेस्स के लेके तो वह बहुत अच्छी बात है कि हमें इंट्रेस्ट दिखा रहे कि हम भी कुछ सीका है तो ऐसी बहुत सारी चीजे हैं जो बहुत ही inट्रेस थी जो बहुत ही ea मजे और झातकर हैं आप लिए और भी इंडियन बच्चे हैं इद कर रहे हैं बौत सारी इंडियन बच्चे हैं जो बाध मज़े से पढ़ रहे हम एक दूसरे के साहथ जो भी क्वेश्टन से नोग्थ से वह अच्छे से डिसकस कर रहे हैं हम इंडिया से बुक्स भी लाए थे जो हम पढ़ सकते रेफर कर सकते हैं एक दूसरे के साथ शेयर करके पढ़ रहे हैं तो बहुत अच्छा लग रहे हैं